जो अब मेरे पास अभी 25 पंचांग रखे हुए हैं, पूरे भारत के विद्वानों के पंचांग हैं। सब पंचांग उन पंचांगकारों ने एक साल पहले निर्णय दिया हुआ है कि एक नवंबर 2024 को दीपावली का पर्व मनाया जाएगा।
लेकिन आज तक किसी ने भी कभी भी मेरे से डिग्री नहीं मांगी कि आप किस योग्यता के आधार पर कर्मकांड कर रहे हैं या किस योग्यता के आधार पर आप जो है तिथियों का, त्योहारों का, पर्व का निर्णय करते हैं।
ब्राह्मण बनना और होना दोनों अलग बात है। बनने की बहुत लोग फिराक में हैं और बन रहे हैं। केवल नकली रूप उन्होंने ले लिया है और वो अपने आप को सिद्ध करने करने पर लगे हुए हैं। उन्होंने कोई गुरुकुल की शिक्षा नहीं ली है, उन्हें संस्कृत का मूल ज्ञान नहीं, उन्हें पंचांग देखने की पद्धति का ज्ञान नहीं है।
दुख में सुख में आचार्य जो मंदिर में विराजमान पुरोहित है, जो कर्मकांडाचार्य है, जो मंदिर का पुरोहित आपके लिए शंख ध्वनि करता है, आपके विवाह कर्मकांड कराता है, मंडा पूजन कराता है, उस आचार्य को पूछकर आपको त्यौहार मनाने चाहिए, ये परंपरा है।
जी।
कि ब्राह्मण जो है केवल उसको निर्णय करने का अधिकार है, वो निर्णय दे अपना, बाकी करना ना करना ये यजमान के ऊपर अपने।
अपने आप को जो है धर्माचार्य कहने के फिराक में है, महामंडलेश्वर कहने के फिराक में है और जगह जगह जिन लोगों के पास थोड़ा सा भी पैसा हो गया तो वो कोई महामंडलेश्वर नहीं बन जाता या कोई कर्मकांड का विशेषज्ञ नहीं बन जाता है।
मोहल्ले के पंडितों को ज्ञान होगा इस चीज़ का।
हमारे मोहल्ले के पंडित कम से कम तीस तीस पच्चीस पच्चीस साल के आपके और मेरे देखने वाले हैं, उन्हें पक्का ज्ञान होगा।
शांति शांति शांतिर्भवतु।
आपको बता दें, आचार्य रमेश सेमवाल जी के निवास स्थान पर आपको बता दें, यहाँ पर उत्तराखंड ज्योतिष परिषद के जो पदाधिकारी हैं उनकी यहाँ पर आज पत्रकार वार्ता और बैठक हुई है। क्या उन्होंने कहा है इस पत्रकार बैठक में, क्या विषय किस चीज़ को लेकर आपने यहाँ पर बैठक करी है?
धन्यवाद दीपक जी। रुड़की dainik roorkee के सभी देखने वालों को मेरा जय श्री राम। आज हमारे विद्वत परिषद के सारे लोग आए हैं, विद्वान लोग, और उन्होंने ये निर्णय लिया कि जो समाज में भ्रांति फैल रही है दीपावली के पर्व को लेकर के, पूरे देश में यूट्यूब वालों ने और कहीं कहीं कुछ लोगों ने बहुत भ्रमित कर दिया है लोगों को। लोग कंफ्यूज हैं और हमारे त्योहारों पे एक षड्यंत्र के तहत होता है। हमारे पंचांगों में जो अब मेरे पास अभी 25 पंचांग रखे हुए हैं, पूरे भारत के विद्वानों के पंचांग हैं। सब पंचांग उन पंचांगकारों ने एक साल पहले निर्णय दिया हुआ है कि एक नवंबर 2024 को दीपावली का पर्व मनाया जाएगा। उस पर कन्फ्यूजन हो रहा था, तो जो रुड़की के विद्वान आचार्य हैं, श्रेष्ठ आचार्य हैं और जो विद्वत परिषद के सम्मानित सदस्य हैं, उन्होंने एक मत से यहाँ पर हमने बैठक बुलाई थी, निर्णय लिया है कि एक नवंबर को ही दीपावली का पर्व मनाया जाएगा। निर्णय सिंधु, धर्म सिंधु, मूर्ति चिंतामणि के अनुसार भी एक नवंबर को दीपावली का पर्व मनाना उचित रहेगा, क्योंकि उस दिन पितरों की भी पूजा होती है अमावस में, और 31 तारीख को चतुर्दशी तिथि रहेगी पूरे दिन, और अगले दिन छः बजकर सत्रह मिनट तक अमावस रह गई एक नवंबर तक, तो एक नवंबर को, तो इसलिए दीपावली का पर्व एक नवंबर को मनाना सभी धर्मावलंबियों को उचित रहेगा। रुड़की के सारे विद्वानों का यही मत है और हमने पूरे देश के पंचांगकारों से वार्ता की है, चाहे देवी दयालु पंचांग हो, राजधानी पंचांग दिल्ली हो, चंडमार्तंड पंचांग जोधपुर हो, हर जगह से हमने पता कि चाहे हमारा वाणी भूषण पंचांग उत्तराखंड का हो, सभी पंचांगकारों या विद्वत परिषद का उत्तराखंड का जो पंचांग छपता है अमृत कुंभ के नाम से, उस पंचांगकारों ने भी एक मत से निर्णय लिया है कि पूरे उत्तराखंड में, पूरे उत्तर भारत का यही निर्णय है कि एक नवंबर को ही दीपावली मनाना उचित रहेगा।
आचार्य जी शास्त्री जी, क्या कारण है कि हम देखते हैं कि जो भी हिंदू पर्व है या त्यौहार है, अब कुछ बदलाव होता जा रहा है, एक की बजाय दो दो बनाए जा रहे हैं। दिल्ली में आज बन रही है तो सहारनपुर में कल बनेगी, इस तरह का होता जा रहा है। क्या कारण है इसके पीछे, क्या क्या राज है, क्या कहेंगे?
इसमें दो तरह की बातें हैं। एक तो बात यह है कि जब हम जब तक कोई चीज़ को जानेंगे नहीं तब तक मानेंगे नहीं। तो कुछ लोग ऐसा भी आरोपित करते हैं जहाँ विशेषतः हमारे ब्राह्मण समाज को कि आपने दो दो त्यौहार कर रहे हैं। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, विशेषतः आजकल आप देख रहे होंगे ऑनलाइन सोशल मीडिया पर प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को जो है धर्माचार्य कहने के फिराक में है, महामंडलेश्वर कहने के फिराक में है, और जगह जगह जिन लोगों के पास थोड़ा सा भी पैसा हो गया तो वो कोई महामंडलेश्वर नहीं बन जाता या कोई कर्मकांड का विशेषज्ञ नहीं बन जाता है। वो हमारी जो हिंदू पद्धति है पंचांग को देखने की, वो सदियों से चली आ रही है, उसी को मान्यता देनी चाहिए। हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता जैसा भ्रामक प्रचार किया जाता है। इसी संबंध में हम आज अपने आ, सभी कार्यकर्ताओं ने, अपने ज्योतिष विद्वानों ने यहाँ पर अपने विचार रखे और सबने एक मत से ये निर्णय लिया कि दीपावली के पर्व को लेकर के जो भ्रांतियाँ फैलाई जा रही हैं वो ना फैलाई जाएं। एक तारीख को हमारी बड़ी दीपावली मनाई जाएगी, इसमें कोई संशय नहीं है। दिनांक उनतीस तारीख को, उनतीस अक्टूबर में धनतेरस, जिसे धन्वंतरी जयंती के रूप में मनाया जाता है। तीस तारीख को हमारी हनुमान जयंती मनाई जाएगी, जिसे दक्षिण भारत में विशेष मान्यता दी गई है। इकतीस तारीख में नचु नरक चतुर्दशी और छोटी दीपावली के रूप में मनाया जाएगा, क्योंकि आम व्यक्ति इस बात को नहीं जानता है कि कौन सी तिथि क्या कैसे हो रहा है। उसे तो एक बात चाहिए कि त्यौहार भाई ये है, कब होना चाहिए। तो उसमें जो भ्रांतियाँ फैलाई जाती हैं कई बार हमारी अनभिज्ञता के कारण, हमारी अज्ञानता के कारण, तो कोई संशय नहीं, जो मैंने आपको बता दिया वो हमारे दर्शकों तक आप पहुँचाएँ और उनकी पूरी जनता एक तारीख को दीपावली मनाए।
तो आप मानते हैं जिस तरह से अभी आपने बताया कि ये जो भ्रांतियाँ फैलाई जा रही है गलत तरीके से, जो ज्योतिषाचार्य बने बैठे हैं, जिनको ज्ञान नहीं है, अज्ञानता उनके अंदर ज्ञान है, उन उनके द्वारा किया जा रहा है सब कुछ।
देखिए मैं बताता हूँ, एक तो बात ये होती है ब्रह्म जानाति थी ब्राह्मणा।
ब्राह्मण बनना और होना दोनों अलग बात है। बनने की बहुत लोग फिराक में हैं और बन रहे हैं, केवल नकली रूप उन्होंने ले लिया है और वो अपने आप को सिद्ध करने करने पर लगे हुए हैं। उन्होंने कोई गुरुकुल की शिक्षा नहीं ली है, उन्हें संस्कृत का मूल ज्ञान नहीं, उन्हें पंचांग देखने की पद्धति का ज्ञान नहीं है। ऐसे लोग आजकल टीवी पर भी अगर उनकी सब बातें मानो तो आपको खाना पीना भी दूभर हो जाएगा। कोई बोलता है दक्षिण में दरवाज़ा मत रखो, कोई बोलो ऊपर मत रखो, पैर इधर को मत रखो, घड़ी इधर मत रखो। अगर मैं स्वयं इस बात को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यार क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो आप किसी भ्रांतियाँ में न फैलें किसी भी जगह, और एक अच्छे जो विद्वान ब्राह्मण उसकी शरणागति आप लें, अपना मार्गदर्शन प्राप्त करें।
गुरुजी आप क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से आचार्य जी ने, रंजीत शास्त्री ने बताया कुछ लोग अपने आप को महामंडलेश्वर मान लेते हैं या फिर उनको बोलते हैं कि हम ही बहुत बड़े ब्राह्मण हैं, पैसा आ गया तो हम ही बहुत बड़े ज्योतिषाचार्य हैं, उस चीज़ को लेकर ऐसे लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जब तक कोई अध्ययन नहीं करेगा, ऋषि परंपरा का निर्वाह नहीं करेगा। देखो, अध्ययन, मनन और चिंतन, तो हमारा ज्योतिष तो ज्योतिषम तु चतुर्लाखम, साढ़े चार लाख श्लोकों का ज्योतिष है। मूर्त ग्रंथि कई खंडों में है। मूर्त चिंतामणि अगर आप पढ़ोगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें, निर्णय सिंधु, धर्म सिंधु, मूर्ति चिंतामणि और फिर अन्य अन्य ग्रंथ, हमारे बहुत सारे ग्रंथ हैं। तो उनको पढ़ने से, मनन करने से, यूट्यूब से ये सब नहीं आता है। कुछ लोग गूगल में जाते हैं, कुछ यूट्यूब पर आजकल बहुत ज्योतिषी हो गए हैं। तो जो रजनी शास्त्री जी ने कहा, मैं उनका समर्थन करता हूँ।
और मुझे लगता है हमारे जो इतने सारे संगठन बने हुए हैं, जैसे अगर हम कोई वकील बनना चाह रहे हैं तो उसे हमें वहाँ की जो एक परिपाटी उसको पास करना पड़ता है। लेकिन आजकल कोई भी अपने आप को आचार्य लिख रहा है। मुझे लगता है आपकी ओर से भी इस पर प्रयास होना चाहिए। जो लोग ढोंगी पाखंडी हैं और जो लोग इस तरह की भविष्यवाणी कर रहे हैं बिना आधार के, तो उन पर रोक लगनी चाहिए। और मैं निवेदन करूँगा, हमारी पूरी समिति के सारे लोग हैं, सब लोग इसमें जागृत हों और कहीं जो भी इस प्रकार का लोग मिलते हैं उन पर कार्रवाई करनी चाहिए।
क्यों नहीं आप लोग जो पुरोहित समाज है, ज्योतिषाचार्य परिषद है उत्तराखंड का आपके पास, क्यों नहीं ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होती है जो लोग इस तरह की भ्रांतियाँ फैलाते हैं, हिंदुओं के त्योहारों, इस तरह के धर्म के कार्यक्रमों में अड़चन आती है जो?
ये जनता को सोचना है कि जो आपके मंदिर में मठाधीश बैठे हुए हैं उन पे विश्वास करें। जो मंदिर में पिछले तीस सालों से हैं, पैंतीस सालों से हैं, जिनका एक सम्मान है, आचार्य करके आए हैं और आपकी पूजा करते हैं, जन्मदिन मनाते हैं, विवाह करते हैं, सब काम तो आचार्य करता है आपके, लेकिन आप उस पर विश्वास ना करके टीवी चैनलों पे, ये व्हाट्सएप पे जाते हैं। क्यों भाई? आपके दुख में सुख में आचार्य जो मंदिर में विराजमान पुरोहित है, जो कर्मकांडाचार्य है, जो मंदिर का पुरोहित आपके लिए शंख ध्वनि करता है, आपके विवाह कर्मकांड कराता है, मंडा पूजन कराता है, उस आचार्य को पूछकर आपको त्यौहार मनाने चाहिए। ये परंपरा है।
जी आप क्या कहना चाहेंगे सौरभ जी, जिस तरह सर ने बताया, स्वामी जी ने बताया, दोनों आचार्य विद्वानों ने बताया कि जनता को सोचना है इस तरह के कर्मकांड करने वाले, इस तरह के जो विद्वान हैं उनके पास जाकर इस तरह की ज्योतिष जानकारी लेनी चाहिए अपने त्योहारों के, अपने दिनों की, अपने धर्म की, उसको लेकर।
देखिएगा दीपक जी, इसमें ऐसा है कि जो चार पाँच सालों से इंटरनेट के थ्रू गलत प्रचार किया जा रहा था हिंदू धर्म के खिलाफ, वो एक षड्यंत्र है और हर त्यौहार दो होंगे ऐसा नहीं है, क्योंकि कमियां कहाँ हैं, हम जंतरी नहीं पढ़ते। जंतरी हमारे हिंदू नववर्ष से पहले आ जाती हैं और वो आगे तक का बता देती है कि इस साल हमारी ये इस डेट में हमारे ये त्यौहार रहेंगे। तो मेरा मानना है अब की बार भी यही भरम हमारे यहाँ फैलाया गया कि अब की बार दिवाली इकतीस में बनाए या एक में बनाए, धनतेरस हम सत्ताईस में बनाए, अट्ठाईस में बनाए। तो व्यापार की तरफ से भी आप मांग आ रही थी और सनातन धर्म की सभा का मंत्री, तो इस वजह से भी हमने सबको इकट्ठा करना पड़ा कि भाई हम यहाँ पे बैठे हैं और एक निश, एक निष्कर्ष निकालें क्या रहेगा। तो उनतीस तारीख का आपके पास सब व्यापारियों को अपनी धनतेरस की तैयारी करनी है और त्यौहार उनतीस तारीख को धनतेरस का रहेगा।
जो फ्रॉड तरीके के ज्योतिषाचार्य शहर में हैं या जिनकी कोई विद्वान उनकी विद्या ही नहीं है इस तरह के, उनका बहिष्कार क्यों नहीं कर रहे आप?
देखिए, हमारा ये मानना है कि आज पहल शुरू हो रही है, दो तीन साल से अब जागरूकता आ रही है। लोग पहले सोचते चलिए ठीक है मोबाइल में आ गया, लेकिन अब मोबाइल का यूज़ इतना हो गया कि वो अब हमारे ऊपर असर करने लग गया, हमारे धर्म के ऊपर असर करने लग गया। तो अब लोग जागरूक हो रहे हैं। और हमने यही कहा, गुरुजी ने भी कहा कि जो हमारे मोहल्ले के मंदिर हैं, जो हमारे मोहल्ले के पंडित हैं, उनके पास जाएँ, उनसे पूछें, इंटरनेट से ना देखें, उनसे पूछें, जंत्री उनके पास है, उनसे पूछें कि कैसे करना क्या करना। जब हम इन चीज़ों को ध्यान देंगे तभी सब ठीक हो पाएगा।
आप मानते हैं मोहल्ले के पंडितों को ज्ञान होगा इस चीज़ का?
हमारे मोहल्ले के पंडित कम से कम तीस तीस पच्चीस पच्चीस साल के आपके और मेरे देखने वाले हैं, उन्हें पक्का ज्ञान होगा। मैं कहता हूँ एक बार को टीवी वाले को ज्ञान ना हो, लेकिन मोहल्ले के पंडित क्योंकि उससे चौबीस घंटे हमारे साथ में रहना है तो उसे ज़्यादा ज्ञान होगा।
ठीक है। हमारा
लेकिन आज तक किसी ने भी कभी भी मेरे से डिग्री नहीं मांगी कि आप किस योग्यता के आधार पर कर्मकांड कर रहे हैं या किस योग्यता के आधार पर आप जो है तिथियों का, त्योहारों का, पर्व का निर्णय करते हैं। कहने का तात्पर्य ये है मूल रूप से कि जो भी
तो ये जिम्मा जो है ये आपकी उत्तराखंड जो ज्योतिष परिषद है या पुरोहित समाज है, क्या इनका धर्म या इनका फर्ज नहीं बैठता? आप जैसे आप मंदिरों में जाएं, उनसे पूछें कि हाँ भाई आप किस तरह के या मंदिर समितियों से किस आधार पे आप इनको मंदिर पुजारी के स्थान दे रहे हैं, मंदिर पे पद दे रहे हैं, या फिर आप हो या नहीं हो, आप इस चीज़ की जागरूकता नहीं फैला पाएंगे क्या? आप कथाएं भी करते हैं, भागवत भी करते हैं, सब कुछ करते हैं।
निसंदेह आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, लेकिन हम समाज को जागरूक ही कर सकते हैं, किसी को बाध्य नहीं कर सकते। ये हमारी भी बाध्यता है। और हर व्यक्ति की एक अपनी जो है परिधि होती है, उस परिधि से बाहर निकल करके यदि हम कोई बात करेंगे तो निसंदेह कल आप ही हम लोगों पर उंगली उठाएंगे। तो इसलिए बाध्य हैं और बाध्य उसी बाध्यता के कारण हम मात्र आपको कई बार हमारे पास क्या आता है कि महाराज हमने यूट्यूब पर देखा है ऐसा है, ये ऐसा नहीं आप गलत कह रहे हैं। तो अब हमारा मानना केवल ये है कि हमारे बड़े जो आचार्यगण थे वो कह, कहते थे कि ब्राह्मण जो है केवल उसको निर्णय करने का अधिकार है, वो निर्णय दे अपना, बाकी करना ना करना ये यजमान के ऊपर अपने ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि कई बार आप हमसे पूछ लेते हैं, क्रॉस जा करके दूसरे से पूछते हैं, क्रॉस जा करके तीसरे से पूछते हैं, अंतोगत्वा निर्णय अपना स्वयं का ही लेते हैं।
दीपावली एक तारीख की रहेगी।
निसंदेह एक तारीख की रहेगी।
तो आपने सुना यहाँ ज्योतिष परिषद के जितने भी सदस्य हैं, पदाधिकारी हैं, ज्योतिष विद्वान हैं, पंडित हैं, सब बोल रहे हैं कि जो बड़ी दीपावली है वो एक नवंबर की है, छोटा दीपावली जो बनाई जाएगी वो इकतीस अक्टूबर की मनाई जाएगी।